हेलो फ्रेंड्स, मैं Anshul हूँ। कुछ टाइम पहले हमने एक कोबरा इफेक्ट के बारे में वीडियो बनाया था। तो उस वीडियो में एक इंटरेस्टिंग कमेंट आई थी जिसमें आ, किसी ने लिखा था कि ये स्टोरी गलत है, ये एक्चुअली चूहों के ऊपर स्टोरी थी, आपने इसको स्नेक बना दिया। तो एक तरह से वो कमेंट सही था क्योंकि ये इंसिडेंट कोबरा के साथ भी हुआ था और स्नेक के साथ भी हुआ था। एक्चुअली तो दोनों स्टोरीज़ हैं, तो हमें पता नहीं दोनों हुए थे कि नहीं हुए थे, आ, कोई कॉन्क्रीट एविडेंस नहीं है, लेकिन अगर आप जाके इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको दोनों ही स्टोरीज़ मिलेंगी। और इसका रीज़न एक ये है क्योंकि ये इतना इंटरेस्टिंग और इतना पावरफुल इफेक्ट है, पावरफुल आइडिया है कि इसके बहुत सारे अलग अलग वेरिएंट्स, अलग अलग तरह से आपको सिमिलर एग्जांपल्स मिलेंगे। तो कोबरा इफेक्ट में हमने basically the concept that we discussed was about the law of unintended consequences and also about the second order effects. तो कॉन्सिक्वेंसेस के कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं और एक छोटे से कॉज का बहुत फार फेच्ड और बहुत दूर का इफेक्ट होता है जो हम पहले से एंटिसिपेट नहीं कर सकते हैं। That was the idea. तो इनफैक्ट आज ही मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था और उस आर्टिकल में काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स डिस्कस किए गए which explain this idea in more detail. ये आर्टिकल जो है, मैं I will include the link of this article in the video description so you can read it, but I will quickly talk about some of the examples which were discussed in this article. So, ये आर्टिकल लिखा है प्रोफेसर संजय बख्शी ने। He is a professor in M B A college called M D I Gurgaon. M D I Gurgaon India के टॉप टेन और fifteen M B A colleges में आता है। So talking about cobra effect, professor Bakshi लिखते हैं, a similar incident occurred in Hanoi under the French colonial rule. French colonial rule के समय भी कोई एक जगह थी हनोई नाम से, वहाँ पर भी एक सिमिलर केस हुआ था कोबरा इफेक्ट के समान। There were too many rats, so the rulers introduced a bounty scheme. वहाँ पर बहुत सारे चूहे हो गए थे और वहाँ का जो रूलर थे उन्होंने एक स्कीम अनाउंस की और वो स्कीम थी कि आप चूहों की जो है पूंछ काट के लेके आइए एज अ प्रूफ कि आपने चूहे मार दिए हैं। तो लोगों ने क्या किया, क्योंकि पैसे थे वो सिर्फ चूहों की पूंछ के लाने के लिए थे, तो लोग चूहों को मारते नहीं थे, चूहों को पकड़ के उनकी पूंछ काट लेते थे और पूंछ को ले जाके पैसे ले लेते थे और चूहों को फिर से छोड़ देते ताकि वो चूहे जाके और बच्चे पैदा करें और और चूहे हो सकें। So the bounty hunters never killed them. Instead, they just severed their tails, released them back into the sewer so they could continue to procreate and make more rats, which of course increased the rat catchers' income. तो ये है सेकेंड ऑर्डर इफेक्ट का एग्जाम्पल। तो ये तो कहानी हो गई, इसका रियल एग्जाम्पल है। कुछ दिनों पहले गवर्नमेंट का रूल आया था कि सारे जो हॉस्पिटल्स होते हैं उनको अपना मॉर्टेलिटी रेट डिस्क्लोज करना पड़ेगा, मतलब उनके हॉस्पिटल्स में कितनी डेथ्स हो रही हैं वो डिस्क्लोज करना पड़ेगा ओपनली। गवर्नमेंट ने सोचा था शायद कि लोगों को कि जिस जिस हॉस्पिटल में अगर कोई लापरवाही हो रही हो या कुछ अब नॉर्मल केसेस हो रहे हों तो लोगों को पता चलेगा कि हाँ भाई ये हॉस्पिटल में कुछ गड़बड़ है। लेकिन उससे हुआ ये कि सारे हॉस्पिटल डर गए और जब भी उनके पास कोई ऐसा पेशेंट आता था जो कि टर्मिनल कंडीशन में होता था या जो बहुत ही ख़राब हालात में होता था, तो उनको मालूम था कि उनके हॉस्पिटल में आके उस पेशेंट के मरने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो they used to refuse him. तो वो मना कर देते थे कि हम ऐसे पेशेंट को एडमिट ही नहीं करेंगे। तो ये उसका सेकेंड ऑर्डर इफेक्ट हुआ और ये अनइंटेंडेड हुआ। गवर्नमेंट चाहती कुछ और थी और उसका हो कुछ और रहा है। बिजनेसेस में जब कोई किसी कंपनी में कोई नया सी ई ओ आता है और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बोलते हैं कि उसका उसके सामने एक टारगेट रख देते हैं कि अब इस साल आपको इतना रेवेन्यू, इतना प्रॉफिट जनरेट करना है, तो अब उस सी ई ओ के सामने एक शॉर्ट टर्म गोल आ गया। तो उस शॉर्ट टर्म गोल को पूरा करने के लिए सी ई ओ शायद कुछ ऐसे भी कदम उठा सकता है जो कि लॉन्ग टर्म कंपनी के लिए लॉन्ग टर्म में नुकसान कर सकते हैं कंपनी को। कि हो सकता है कि उस साल उस एक दो साल के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स को ज़्यादा दिखाने के लिए सी ई ओ हो सकता है कि कुछ ऐसे एक्सपेंडिचर्स करना बंद कर दें जो कंपनी के लिए लॉन्ग टर्म में फ़ायदेमंद है। For example, he might cut down on expenditures on marketing. तो मार्केटिंग का तुरंत इफेक्ट नहीं आता है, कुछ डिलेड इफेक्ट होता है कि आज आप इस साल बहुत ज़्यादा मार्केटिंग एंड ब्रांडिंग करेंगे तो उसका अगले दो तीन साल में इफेक्ट आएगा, उसका अगले दो तीन साल में एडवांटेज मिलेगा। या आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा लगाते हैं, वो सी ई ओ बंद कर सकता है इमीडिएटली। तो जैसे ही सारे एक्सपेंडिचर शॉर्ट टर्म एक्सपेंडिचर बंद होंगे तो शॉर्ट टर्म प्रॉफिट बढ़ जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म में इसका उल्टा इफेक्ट पड़ेगा। और क्या होगा कि शॉर्ट टर्म में एक दो साल में प्रॉफिट बढ़ेगा और सी ई ओ अपने गोल्स अचीव कर लेगा, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को लगेगा कि हाँ सी ई ओ अपने गोल अचीव कर लिया, वो उसको एक फैट सैलरी, फैट बोनस देंगे। और फिर अगले तीन चार पाँच साल के बाद अगर ख़राब रिजल्ट आए, क्योंकि लॉन्ग टर्म इफेक्ट होना है, तो वो सी ई ओ को निकाल देंगे नौकरी से। लेकिन सी ई ओ को तो शॉर्ट टर्म में फ़ायदा हो ही गया क्योंकि उसने ज़्यादा बोनस बना लिया। और ये सारा प्रॉब्लम क्यों क्रिएट हुआ? पहला तो हमने देखा कि second order effect, because the board of directors could not think about the second order consequences of their action. Second was something called incentive bias. किसी भी कंपनी में आप काम करते हैं तो आपको इंसेंटिव्स मिलते हैं ना, एनुअल बोनस मिलता है बेस्ड ऑन कंपनी के परफॉर्मेंस, आपकी परफॉर्मेंस। उसी तरह से सी ई ओ के जो इंसेंटिव्स डिसाइड होते हैं, अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने से ने सी ई ओ के जो बोनस वगैरह है, इंसेंटिव्स है, उसको कंपनी की शॉर्ट टर्म परफॉर्मेंस से डायरेक्टली लिंक कर दिया है, तो सी ई ओ का फोकस हमेशा शॉर्ट टर्म परफॉर्मेंस पे होगा, लॉन्ग टर्म पे नहीं होगा। और ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। अगर आप देखें पॉलिटिक्स में भी ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन होती है। करंट जो गवर्नमेंट है हमारी, they will talk a lot about the the advantages of having the Aadhaar scheme and how they have taken the Aadhaar scheme and created Jan Dhan, all this digital India movement. But earlier government will say कि आधार तो हमने शुरू किया था, आप तो बस उसका एडवांटेज ले रहे हैं। तो आपने देखा क्या हो रहा है कि एक गवर्नमेंट कुछ एक्शन लेती है, इम्प्लीमेंट करती है, लेकिन उसका जो पॉजिटिव इफेक्ट है, क्योंकि इतनी बड़ी कंट्री है और इतने कॉम्प्लिकेटेड स्कीम्स होती हैं, उसका जो इफेक्ट आता है उसको आने में चार पाँच छः दस साल तक लग जाते हैं।
मतलब उसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट आएगा। तो आपने शॉर्ट टर्म में एक डिसीजन लिया लेकिन उसका लॉन्ग टर्म में इफेक्ट आ रहा है और आपको मालूम नहीं है कि आपकी गवर्नमेंट तब तक रहेगी कि नहीं उसका बेनिफिट एक्चुअली लेने के लिए। Now you will be forced to only invest in those schemes which have immediate impact और which have immediate results. और इतनी बड़ी कंट्री को आप मैनेज कर रहे हैं तो उस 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 कंपनी उस कंट्री में पॉजिटिव चेंजेस लाने के लिए टाइम लगेगा। लेकिन क्योंकि गवर्नमेंट को पता है कि जब इलेक्शन का टाइम आएगा तो they won't be able to say कि भाई हमने ये काम किया जिसका इफेक्ट आने में भी दो चार साल और लगेंगे, उनको तो वो दिखाना पड़ेगा ना जिसका इफेक्ट तुरंत आया। तो यहाँ पर उनके इंसेंटिव्स जो हैं वो मिसअलाइन हो गए। हम देश की जनता है, हमारे लिए जो वो डिसीजंस ले रहे हैं हमारे अच्छे के लिए, उसके इफेक्ट थोड़े देर से आएंगे, डिलेड होंगे, और उनको भी ये पता है। लेकिन नॉर्मल हम लोग ये चीज़ नहीं समझते, हमको इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए। हमने पॉलिटिशियन को इलेक्ट करके भेजा है तो हम चाहते हैं कि वो तुरंत आज कुछ काम करे, उसका तुरंत इफेक्ट आए। कुछ कुछ डिसीजंस होते हैं जिसका तुरंत इफेक्ट आता है, लेकिन बहुत सारे डिसीजंस होते हैं जिसका थोड़ा लेट इफेक्ट आता है। तो यहाँ पर भी second order effect and incentive cost bias काम करता है। So incentive cost bias is a very important important psychological bias. जब इंडिया में लाइसेंस राज चलता था उसमें बजाज स्कूटर्स आती थी, तो गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया था कि बजाज स्कूटर के नंबर ऑफ प्रोडक्शन पे और उसके प्राइस पे भी उन्होंने रेगुलेट कर दिया था कि आप हर साल से केवल इतने ही नंबर ऑफ स्कूटर्स प्रोड्यूस कर सकते हैं और उसका मैक्सिमम प्राइस ये हो सकता है। तो गवर्नमेंट ने कुछ अपने सोच से किया, कुछ समझ से किया हो कि भाई कॉमन आदमी अफोर्ड कर सके मोटरसाइकिल और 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 मोटरसाइकिल और स्कूटर। लेकिन उसका इफेक्ट हुआ क्योंकि उन लोगों ने उसका प्रोडक्शन भी लिमिट कर दिया, क्योंकि लाइसेंस राज था तो उनको रेगुलेट करना था, और उन्होंने प्राइस भी रेगुलेट कर दिया। तो उससे क्या हुआ कि ब्लैक मार्केट डेवलप हो गया। जिन लोगों का नंबर लॉटरी में लग जाता था उन लोग अपना स्कूटर खरीद के दूसरों को हायर प्राइस पे बेच बेच देते थे। मुझे खुद याद है कि मेरे पापा ने नाइनटीन एटी फोर, एटी फाइव या एटी सिक्स के समय स्कूटर लिया था, और उस समय स्कूटर बजाज स्कूटर का असली दाम एक्चुअली दस हज़ार रुपये था, लेकिन उन्होंने ब्लैक मार्केट में चार हज़ार रुपये लेके चौदह हज़ार में स्कूटर खरीदी थी। सो सेवेंटीज़ और एटीज़ की जो हिंदी मूवीज़ होती थी उसके अंदर जो विलन होते थे उसका मेन उनका मेन प्रोफेशन क्या होता था? सारे जितने भी विलन्स होते थे उनका मेन प्रोफेशन होता था गोल्ड की स्मगलिंग। तो क्या था, मतलब गोल्ड की इतनी स्मगलिंग क्यों करनी पड़ती थी? क्योंकि इंडिया में अगेन गोल्ड की का इम्पोर्ट जो था वो रेगुलेटेड था, तो और इंडिया में गोल्ड की बहुत ज़्यादा डिमांड थी, लोग बहुत सोना खरीदते थे लेकिन अवेलेबल नहीं था, इसलिए लोग सोना स्मगल करके लेके आते थे बाहर से। तो जब भी, और वो एक तरह का ब्लैक मार्केट है, तो जब भी आप किसी चीज़ को फोर्सफुली बैन कर देंगे, रेगुलेट कर देंगे और उसकी अगर डिमांड है तो ऑटोमेटिकली उसका पहला सेकेंड ऑर्डर इफेक्ट ये होगा कि उसका ब्लैक मार्केट डेवलप हो जाता है। प्रोफेसर बख्शी ने अपने आर्टिकल में एग्जांपल दिया है यू एस का, तो वहाँ बहुत ज़्यादा ड्रग स्मगलिंग होती है। तो हॉलीवुड मूवीज़ का जो टिपिकल विलन होता है वो क्या होता है? वो ड्रग डीलर होता है या ड्रग लॉर्ड होता है। तो और यू एस में वो बताते हैं कि because of all this artificial, because of this drug regulation the and high demand of drugs, there is a huge black market for drugs and there is so much crime because of all this.
और दूसरा एक्सट्रीम एग्जाम्पल वो लेते हैं नीदरलैंड्स का। सो नीदरलैंड्स एक कंट्री है यूरोप की, जहाँ पर सरप्राइजिंगली गवर्नमेंट, वहाँ पर क्राइम इतना कम है कि गवर्नमेंट ने रिसेंटली वहाँ पर बहुत सारे प्रिजन्स, जो जेल होते हैं, जेल, वो क्लोज कर दिए, क्योंकि वो सब खाली पड़े रहते हैं, कोई रहता नहीं वहाँ पर, बहुत ही कम क्रिमिनल्स हैं। और उसका एक रीज़न ये है कि नीदरलैंड्स में ड्रग्स जो हैं, बहुत सारी, सारी तो नहीं लेकिन बहुत सारी ड्रग्स हैं वो लीगल हैं, दुकानों में ओपनली बिकती हैं। तो जब आप उसको ओपनली बेचने लगे तो there was no black market of it, and when there is no black market for anything there is no scope for crime. कोई क्राइम नहीं होगा क्योंकि ब्लैक मार्केट से ही क्राइम निकल के आता है। आप उसको लीगली बेच सकते हैं तो फिर उसमें क्या क्राइम होगा। तो this is one example. Now I am not saying कि uh, हर कंट्री में ड्रग्स को लीगल कर देना चाहिए, but this is an example to understand the second order effects and cobra effect and and incentive cost bias. बहुत सारे लोग आर्ग्यूमेंट देते हैं ना कि इंडिया में आपको अगर स्मोकिंग रोकनी है, अगर आपको अल्कोहल uh, लोगों की आदत छुड़ानी है तो आप उसको बैन कर दीजिए। जैसे गुजरात में ड्राई स्टेट कर दिया, वैसे आप इंडिया में पूरा पूरा इंडिया में ड्राई स्टेट कर दीजिए, आप पूरे इंडिया में sale of tobacco and alcohol पूरी तरह से बैन कर दीजिए, जो कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अब इस आइडिया को, इस इंसाइट को, कोबरा इफेक्ट को ध्यान में रखते हुए सोचें तो क्या होगा, क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे लोग अल्कोहल से एडिक्टेड हैं, बहुत सारे लोग टोबैको से एडिक्टेड हैं, क्या होगा जैसे ही आप उसको इलीगल कर देंगे तो इमीडिएटली ब्लैक मार्केट डेवलप हो जाए। At the beginning of my career I was in Gujarat, और उस time Gujarat was a dry state, अभी भी है, उस समय भी था। और वहाँ पर availability of alcohol was not a problem, because आपको ऑल्दो ओपनली कोई शॉप में नहीं मिलता है, लेकिन घर घर लोग, छोटे छोटे लोग घरों में अपने फ्रिज में बियर की बॉटल और ये अल्कोहल ला के रखते थे और उसको उसको दुगने दाम पे बेचते थे, क्योंकि it it actually become kind of a side business for lot of people. Although it was illegal, but people were ready to take that chance because there was so much profit margin. In fact मज़े की बात यह है कि गुजरात से लगी हुई बॉर्डर की बॉर्डर से लगा हुआ दमन दीप से, जहाँ पर अल्कोहल बहुत ही सस्ता मिलता है, शायद वहाँ टैक्स फ्री है या कुछ ऐसा है, तो बहुत ही चीप रेट में वहाँ पर अल्कोहल मिलता है, तो लोग वहाँ से लेके आते थे और यहाँ आके एम आर पी से भी डबल प्राइस पे बेचते थे। तो इंडिया में जो एग्रीकल्चर है उसको प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ने यूरिया जो होता है, खाद, उसको सब्सिडाइज किया हुआ था कि बहुत ही चीप रेट पे बिकता था, तो उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट थी उससे बहुत ही कम रेट पे अवेलेबल था किसानों के लिए। तो अब क्या हुआ कि जो दूसरे आसपास की कंट्रीज है, बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, श्रीलंका हो गया, वहाँ पर इतना सस्ता नहीं मिलता था यूरिया, तो इंडिया से स्मगल होके वहाँ जाने लगा, तो वहाँ पर ब्लैक मार्केट बन गया और इंडिया से लोग खरीदते थे और वहाँ जाके बेचते थे। मुझे याद है कुछ स्टेट्स में गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कुछ सालों पहले कि जो पॉवर्टी लाइन से नीचे लोग हैं उनको कुछ ग्रेन्स, राइस या गेहूं बहुत ही कम दाम, बहुत ही सस्ते दाम में, एक रुपये किलो ऐसा कुछ बहुत ही चीप रेट से मिलेगा। तो उससे क्या हुआ कि जो गरीब थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने ख़रीदा और उनको लिमिट थी कि भाई आप पाँच महीने में दस बीस किलो ख़रीद सकते हैं, तो All these people they would actually buy at cheap rate and then go back and sell it to grocery store और किराना शॉप को पाँच रुपये दस रुपये किलो में बेच देते थे। और इंडियन गवर्नमेंट ने एक जो हार्ट सर्जरी में जो स्टेंट यूज़ होता है वो बहुत ही महंगा होता था और उसके कारण सर्जरी की कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। तो इंडियन गवर्नमेंट ने बोला कि हम उसके ऊपर एक उसका प्राइस को रेगुलेट कर देंगे, हम उसके प्राइस पे कैप लगा देंगे कि आप इससे ज़्यादा चार्ज नहीं कर सकते हैं। तो उससे क्या हुआ कि हार्ट सर्जरी की गवर्नमेंट ने एक्सपेक्ट किया कि हार्ट सर्जरी का जो कॉस्ट है, जो एक्सपेंसेस है, वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। लेकिन प्रॉब्लम ये हुआ कि बहुत सारे private hospital used to make a lot of profits on that stent, और ये जो दूसरी कंपनीज होती हैं जो ये स्टेंट बनाती हैं उन लोग भी उस पर बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन कमाते हैं। तो जैसे ही गवर्नमेंट ने रेगुलेट किया उसका प्राइस, ये पूरा प्रॉफिट मार्जिन चला गया। तो जैसे ही प्रॉफिट मार्जिन चला गया तो इन कंपनीज के पास और इन हॉस्पिटल्स के पास there was no incentive to use this stent and go for this surgery. बहुत सारे स्टेंट के मैन्युफैक्चरर ने they withdrew that product from the market. Not everybody but lot of them, because now there was no reason, it was not a profitable product for them. Do you see what is happening here? The original intention was good, where government wanted the price, the cost of heart surgery to come down, but actually the outcome was not that good. And उसका effect ये हुआ होगा कि दूसरी जो hospitals थे, they probably started suggesting some other kind of surgery which was again equally expensive as the earlier one. Second order effect से related एक और phenomena होती है जिसको बोलते हैं पेल्समैन इफेक्ट। एक यू एस के इकोनॉमिस्ट थे स्टीवन पेल्समैन, उन्होंने स्टडी किया था यू एस में जो कार एक्सीडेंट्स होते हैं उसको स्टडी किया था। So one of the important safety feature in all cars, अब तो इंडिया में भी बहुत सारी सिटीज़ में, बेंगलोर में मैं रहता हूँ, यहाँ पर कंपलसरी कर दिया गया है सीट बेल्ट पहनना। Even in inside the city you have to wear the seat belt. जब आप सीट बेल्ट लगाते हैं, आप स्पीड में जा रहे हैं, एक्सीडेंट होता है तो आप बच जाते हैं। लेकिन इसका एक उल्टा इफेक्ट भी हुआ। उल्टा इफेक्ट ये हुआ कि जिन लोग सीट बेल्ट पहने हुए हैं अब उनको मालूम है कि हम थोड़ा सा तेज़ चला सकते हैं, और क्योंकि अगर एक्सीडेंट होगा भी तो we are safe because of the seat belt. तो वो तो सेफ हो गए, लेकिन उनके तेज़ चलाने से दूसरे लोग, दूसरे ड्राइवर्स अनसेफ हो गए। अगर हर कोई तेज़ चलाने लगे गाड़ी रोड पे तो overall the whole system, the whole ecosystem of cars and passengers and people जो सड़क पे चल रहे हैं या जो बाइक में जा रहे हैं, उनके लिए लाइफ और डेंजरस होगी because car वाले अब ज़रा तेज़ चला रहे हैं। आपको याद होगा हमने एंटी फ्रेजिलिटी और रिडंडेंसी जब डिस्कस किया था तो एक एक एग्जाम्पल आया था, फिल ह्यूजेस जो क्रिकेटर थे उनका एग्जाम्पल आया था कि किस तरह से उनकी क्रिकेट खेलते समय he died because even though he was wearing the helmet, उनको सिर पे आके बॉल लग गई थी because he was attempting a risky shot. तो क्योंकि वो इतना सारा सेफ्टी गियर पहने हुए थे, उनको लगा कि रिस्क कम हो गई है और वो बहुत ही रिस्की शॉट खेलना शुरू कर दिया उनने, और उसके कारण उनको बॉल उनके हेलमेट के बीच में से निकल के चली गई और यहाँ आके लगी and they then he died. So That is a second order effect again if you think about it. Although वो रिडंडेंसी के के कॉन्टेक्स्ट में हमने एग्जांपल यूज़ किया था, लेकिन उसका इस इस कॉन्सेप्ट से भी काफ़ी क्लोज कनेक्शन है, पेल्ट्समैन इफेक्ट जो हम बात कर रहे हैं। And so Professor Bakshi ends his article with this very thoughtful line. He says, thinking about first order effects is very easy, thinking about second or higher order effects is hard. But just because it is harder does not mean one should not do it. Indeed, the practice of routinely thinking about second and higher order effects is by asking, and then what? तो वो बोल रहे हैं कि फर्स्ट ऑर्डर इफेक्ट तो हर कोई इमेजिन कर सकता है। इनफैक्ट बहुत सारे एक्शंस हम सिर्फ ऑब्वियस जो फर्स्ट ऑर्डर इफेक्ट्स होते हैं, जो फर्स्ट इफेक्ट होता है किसी भी एक्शन का, उसको ध्यान में रख के ही लेते हैं। Always ask and then what. अगर मैं ऐसा करूंगा तो ऐसा होगा, और फिर उसके बाद क्या होगा, और फिर उसके बाद क्या होगा, और उसके बाद क्या होगा। अगर आप इस तरह से क्वेश्चन करेंगे अपने हर इंपॉर्टेंट डिसीजन का, then you will be able to proactively see कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, and that will improve the quality of your decision making. So that is the main learning of uh, Cobra effect. So today we revised our concept about Cobra effect, about law of uh, unintended consequences, second order thinking, and the two new words which we learned today was incentive cost bias and the Peltzman effect. Thanks for watching.
दोस्तों, हमारी प्लेलिस्ट में जो बुक सीरीज़ है उसको हमको हटाना पड़ रहा है because बहुत सी कंपनीज़ हैं जो कि बुक्स लिखती हैं, वो चाहती हैं कि उनकी बुक्स को हम इस तरह से पब्लिक में रीड ना करें। लेकिन आपको अगर ये पूरी की पूरी बुक सीरीज़ पढ़नी है, समझनी है, तो हमारे साथ प्राइम मेंबर बन जाइए, तो उसमें हम आपके साथ शेयर कर सकते हैं पूरी की पूरी बुक सीरीज़। और अगर आप में से किसी को भी पर्सनली मुझसे गाइडेंस चाहिए, मुझसे हेल्प चाहिए, तो ज़ेनो का बेसिक course ज़रूर ज्वाइन करिए। Thank you so much.